Please subscribe my channel and click the bell icon. Thank you.
नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ दोस्तों खुश होंगे, सुखी होंगे, संपन्न होंगे। तो चलिए दोस्तों, इन्हीं दुआओं के साथ शुरुआत करते हैं हम आज की अपनी वीडियो की। काफ़ी लोगों का लोगों को दोस्तों ये प्रॉब्लम है नौकरी की। कोई सरकारी नौकरी चाहता है, कोई प्राइवेट नौकरी चाहता है, अपने अपने तरीके की नौकरी हर इंसान चाहता है। तो नौकरी के लिए दोस्तों आज मैं बहुत ही अच्छा उपाय लेकर के आई हूँ। ऐसा उपाय जिसको हमारी भारतीय संस्कृति, हम हिंदुस्तानी और जो हिंदुस्तानी नहीं है, जिन्होंने भी दोस्तों इस चीज़ को जाना है, उसने इसको माना है, इसकी शक्ति को माना है और जिसने भी इसको फॉलो किया है दोस्तों, दुनिया में ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो उसको ना मिली हो। तो दोस्तों मैं बात कर रही हूँ रामायण की। दोस्तों रामायण का एक एक छंद, एक एक दोहा, एक एक चौपाई सब कुछ सिद्ध है। एक एक चौपाई के अंदर दोस्तों आपको ऐसा ज्ञान दिया जाता है जो आपकी जिंदगी को बना दे। सिर्फ कोई एक ही यदि आप चौपाई को उठा लेते हैं और उसको सिद्ध कर लेते हैं दोस्तों, क्योंकि तकलीफ दोस्तों किसी एक ही तरफ से आती है और फिर चारों तरफ से आपको घेर लेती है। कोई भी चौपाई दोस्तों ऐसी नहीं है जिसकी कीमत दूसरी चौपाई से कम हो। अमूल्य है इसका ज्ञान दोस्तों। और आपकी जिंदगी की कोई भी समस्या दोस्तों ऐसी है ही नहीं जो ये चौपाइयाँ जिस समस्याओं को दूर ना कर सके। रामायण के अंदर दोस्तों त्याग है, कर्तव्य है। दोस्तों रामायण जैसा ग्रंथ मैंने तो मेरी ज़िंदगी में नहीं देखा दूस, दूसरा कहीं पर भी। जिसने रामायण पढ़ ली दोस्तों, भगवत गीता पढ़ लिया, उसे दोस्तों और कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। कुछ लोग दोस्तों साइंस साइंस करते हैं। कुछ मैंने ऐसे उपाय बताए जिसमें कुछ लोगों ने कमेंट लिखी, साइंस, आप साइंस की मजाक उड़ा रहे हो। मैं कहती हूँ साइंस बाद में आया, ज्ञान का विज्ञान हुआ तब साइंस आया है। जब साइंस था ही नहीं तब हमारे ऋषि मुनियों ने वो सारी चीज़ें बताई थी जो मैं आपको इन वीडियोस के अंदर डाल रही हूँ। जो भी लोग ये कमेंट्स करते हैं, प्लीज़ अधूरा ज्ञान लेकर के बातें ना करें। जिन्हें मैं एक सही रास्ता दिखा रही हूँ उन्हें सही रास्ते से आगे आने दें, कृपा करके उन्हें आगे आने दें। अपना अधूरा और छोटा सा ज्ञान लेकर के प्लीज़ वीडियोस में मेरे सब्सक्राइबर्स को, मेरे व्यूवर्स को डिस्टर्ब ना करें। Okay, this is my request. तो दोस्तों आज जो मैं आपको एक चौपाई बताने जा रही हूँ रामायण की, आप इस चौपाई को किसी भी दिन, जो भी दिन आपके लिए अच्छा हो, क्योंकि दोस्तों रामायण जिसने जिस दिन पढ़ ली, जिसने दोस्तों जिस दिन पढ़ ली, उसी दिन से उसकी जिंदगी बदल गई। वैसे तो रामायण का पाठ कैसे करना चाहिए दोस्तों, रामायण में सब कुछ लिखा हुआ है। नौ दिन नवरात्रि में कैसे सिद्ध करना है, महीने की कैसे है, साल भर की कैसे है, कैसे एक दिन में रामायण का पाठ करके उसे पूरी किया जाता है, अलग अलग तरीके हैं। लेकिन मैं तो दोस्तों इतना जानती हूँ कि रामायण जिसने जब उठा लिया उसकी ज़िंदगी उसी दिन से सुधर गई, उसकी ज़िंदगी उसी दिन से बदल गई। तो दोस्तों आज रामायण से ही मैं आपको एक इतनी बढ़िया चौपाई बताने जा रही हूँ कि आप इस चौपाई को जो भी दिन आपके लिए अच्छा हो उस दिन आप पूजा स्थान में बैठ जाइए, पीले कपड़े पहन लीजिए, पीले ही कलर का दोस्तों कपड़ा बिछाइए बाजोट के ऊपर, पटे के ऊपर, और श्री राम भगवान की प्रतिमा की स्थापना करें। यदि आपके पास वह ना हो दोस्तों तो कोई बात नहीं, सिर्फ आप एक दिया जला दीजिए और इस चौपाई दिया और अगरबत्ती लगा दीजिए, थोड़ा सा दोस्तों प्रसाद रख दीजिए, पीले फूल चढ़ा दीजिए, जो एक तरीका होता है पूजा करने का। उसके बाद दोस्तों यह चौपाई आपको सिर्फ एक माला करनी है। इस चौपाई की एक सौ आठ बार आपको इस मंत्र का जाप करना है। तो मंत्र है दोस्तों, विश्व भरन पोषण कर जोही, ताकर नाम भरत अस होही। दोस्तों गुरु वशिष्ठ ने जब भरत का जन्म हुआ, जब चारों भाइयों का दोस्तों इनकी जब जब कुंडली लिखी, जब इनके नाम जब इनके नाम बताए कि किस पुत्र का, दशरथ से बताया आपके किस पुत्र का कौन सा नाम, जब इनके नामकरण हुए उस समय दोस्तों इन्होंने कहा कि भरत जो पूरे विश्व का भरण करेगा, ये आपका पुत्र पूरे विश्व का भरण पोषण करेगा। और आपको ये पता होगा दोस्तों, जब श्री रामचंद्र जी वन में चले गए तब अयोध्या का भरण पोषण का भार किसने उठाया था? राजा भरत ने उठाया था। जो भी जीव दोस्तों दुनिया में राजा भरत का नाम स्मरण करता है, जो भी जीव, वो कभी भूखा नहीं रह सकता, बिना नौकरी धंधा का वो कभी रह ही नहीं सकता। दोस्तों आप इस चौपाई को सिर्फ एक माला, एक इस चौपाई की सिर्फ एक सौ आठ मंत्र का आप जाप करें, एक माला करें, तुलसी की माला ले ले दोस्तों, एक माला से आप इसको सिद्ध कर ले, सिर्फ एक माला, क्योंकि हर चौपाई दोस्तों इसमें स्वयं सिद्ध है, आपको करने की आवश्यकता नहीं है। उसके बावजूद भी दोस्तों किसी भी अच्छे दिन अच्छे मुहूर्त में जो आपको सूटेबल लगता हो आप बैठ जाएं और एक माला कर लें इस चौपाई की दोस्तों। और दो लौंग और जरा सा गुड़ दोस्तों कपूर के ऊपर रख लें और उसके ऊपर थोड़ा सा घी डालकर अगियारी कर दें, बस हो गई ये चौपाई आपको सिद्ध। जब भी दोस्तों आप कहीं इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, नौकरी के लिए, आप इस चौपाई को सिर्फ पांच बार बोलें। ग्यारह अगरबत्ती पूजा स्थान में जला दें हनुमान जी के नाम पर। याद रखिए दोस्तों, पांच चौपाई आपको भरत जी के नाम की बोलनी है और ग्यारह अगरबत्ती आपको हनुमान जी के नाम की लगानी है। और दोस्तों जिस दिन से आप इस चौपाई को, जिस दिन आप इसको सिद्ध करें, उसी दिन से सूर्यदेव को जो आप जल चढ़ाते हैं दोस्तों, उसमें सिर्फ हल्दी मिलाना शुरू कर दें, बस, कुछ और करने की आवश्यकता नहीं है। दोस्तों जिस पर सूर्यदेव की कृपा है, सरकारी नौकरी, जैसे भी आपको मन चाही नौकरी चाहिए वैसी नौकरी मिलेगी। जिस पर सूर्यदेव की कृपा है उसका उसका उसके नाम, उसकी प्रतिष्ठा को कोई रोक नहीं सकता दोस्तों। और जो राजा भरत की इस चौपाई का गुणगान करेगा दोस्तों, कभी वो भूखा नहीं रहेगा। ये आप लिख लो इस चीज़ को। और उनके नाम का दोस्तों सिर्फ आपको दो लौंग ही तो चढ़ानी है, थोड़ा सा गुड़, थोड़ा सा घी दोस्तों, करके तो देखो, करके देखो दोस्तों, आपको खुद लगेगा कि वाह कितनी अच्छा, कितना अच्छा काम आपने कर लिया, आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, आपकी ज़िंदगी सुधर जाएगी। तो दोस्तों जो नए व्यूवर्स आ रहे हैं मेरे वीडियो पर, मेरे चैनल पर पहली पहली बार आ रहे हैं दोस्तों, प्लीज़ सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि आपको मेरी हर जानकारी सबसे पहली बार, पहले से पहले आपको मिलती रहे, आपके आपके फ़ोन पर आती रहे। और यदि आपको जानकारी अच्छी लगती है दोस्तों तो लाइक अवश्य ही करें, शेयर अवश्य ही करें। तो दोस्तों करते रहें, खुश रहें। ये सब कुछ करने में, समझने में कोई भी तकलीफ़ पड़ती है दोस्तों तो पूछे अवश्य। अभी दोस्तों कुछ लोग, मेरे पास काफ़ी ऐसे कॉल्स आते हैं कि कुछ लोग ऐसी अफवाह उड़ा रहे हैं कि मैडम पैसे ले रहे हैं, लेकिन मैं आपको दोस्तों यहाँ इसी वीडियो में बिल्कुल स्पष्ट रूप से बोलती हूँ, हमारे यहाँ कोई पैसे नहीं लिए जाते। आपको फ्री में हर तरह की सलाह दी जाती है। जो लोग आपको भड़का रहे हैं, जो लोग कमेंट बॉक्स में दोस्तों गलत कमेंट्स डाल रहे हैं, उनसे सावधान रहें। ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आगे आपकी मर्जी है दोस्तों। वैसे मैं आपको फिर से बता दूं, हमारे यहाँ जो सेवा है वो फ्री है, किसी के भी बहकावे में ना आए। तो करते रहें दोस्तों, खुश रहें। जय श्री कृष्ण।